दोस्तों, bihar civil court में एक नई भर्ती आई है, तो चलिए इस नई भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए। सबसे खास बात यह है दोस्तों कि ये जो भर्ती है 10th पास यानी 10वीं पास पर ही है। तो फॉर्म भरने के लिए योग्यता क्या कुछ चाहिए, सिलेक्शन किस प्रकार से होगा, मेरिट किस प्रकार से बनेगा, सैलरी कितना क्या मिलेगा, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। फॉर्म भरने का डेट क्या कुछ है, चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए कैसे फॉर्म फिलअप करना है। ये रहा दोस्तों bihar civil court का ऑफिशियल वेबसाइट और भर्ती संबंधित नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको पटना सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। तो ये रहा आपके सामने पटना सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट और यहाँ पर भर्ती संबंधित जो भी यहाँ पर जानकारी है recruitment सेक्शन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। और दोस्तों अभी जो सिविल कोर्ट की जो भर्ती आई थी कुछ महीने पहले छिहत्तर सौ बानवे पदों पर, तो उसमें से आप में से कौन-कौन फॉर्म फिलअप किए हैं, आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं। प्यून पोस्ट की भी भर्ती आई थी 1600 पदों पर, क्लर्क की 3300 पदों पर। आप में से कौन-कौन ऐसे हैं जो प्यून यानी ग्रुप डी और क्लर्क दोनों पोस्ट के लिए फॉर्म भरे, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप में से कौन-कौन एग्जाम डेट की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, आप सभी बताइए कमेंट करके। यहाँ पर भर्ती संबंधित नोटिस आप दूसरे नंबर पर देख सकते हैं। यहाँ पर application for recruitment of para legal volunteer post के लिए है। तो चलिए इस ऑफिशियल नोटिस को डाउनलोड करते हैं और फॉर्म भरने के लिए क्या कुछ कंडीशन है, इस फॉर्म के लिए मिनिमम एज कितना चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों आप, तो जिला विधिक सेवा प्राधिकार पटना है, अधिसूचना विज्ञापन संख्या यहाँ पर है जीरो वन दो हज़ार तेईस। और यहाँ पर एक एक चीज़ों के बारे में आप देखिए तो सबसे खास बात यह है दोस्तों कि इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है 10th, अगर आप 10वीं पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें परसेंटेज मार्क्स का कुछ भी ऐसा कंडीशन नहीं रखा गया है। यहाँ पर एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में देखिए, फिर आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, सीटों की संख्या को लेकर भी सभी चीज़ों के बारे में। यहाँ पर आप देखिएगा पाराविधिक स्वयंसेवक के कार्य, तो पाराविधिक स्वयंसेवकों को अपने क्षेत्र में विधिक यानी कानूनी जागरूकता, विधिक सहायता के लिए पीड़ितों एवं जिला विधिक सेवा प्राधिकार के बीच सेतु का कार्य करना, प्राधिकार के प्रबंध कार्यालय एवं विधिक सहायता केंद्र में विधिक सेवा का कार्य, अन्य कोई कार्य जो जिला विधिक सेवा प्राधिकार एवं तालुका विधिक सेवा समिति द्वारा दिया जाए। तो ये जो है दोस्तों एक तरह से आप देखिएगा तो यहाँ पर लीगल यानी कानूनी सहायता से संबंधित ये पोस्ट है। और यहाँ पर अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, फिर आपको एक एक करके सभी चीज़ों को लेकर क्लियर होने वाला है। आयु सीमा में देखिएगा तो मिनिमम एज का जो कंडीशन 18 साल। अब आप सोच रहे होंगे अधिकतम का कंडीशन क्यों नहीं दिया हुआ है, सभी चीज़ों को लेकर आपको इसी वीडियो में क्लियर होने वाला है। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता के बारे में देखिएगा यानी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो पीएलवी साक्षर हो, अधिमानतः मैट्रिक पास, तो यानी मैट्रिक अगर आप 10th पास है तो इस फॉर्म को बिल्कुल फिलअप कर सकते हैं समग्र समझ की क्षमता के साथ। तो ये कुछ खास चीज़ नहीं है, बस आपको समझ होना चाहिए, अच्छे आप जानकार सारा कुछ होना चाहिए। क्वालिफिकेशन में मैट्रिक पास यहाँ पर एक तरह से है। इसके बाद अन्य चीज़ों के बारे में आप एक एक करके देखिए।
यहाँ पर आप देखिएगा पात्रता योग्यता के बारे में, तो आवेदक भारत का नागरिक हो, शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ हो। ये सभी गवर्नमेंट जॉब या फिर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट किसी भी तरह की भर्ती दी जाती है तो सभी में मांगा जाता है। इसके बाद तीसरा, अच्छा चरित्र हो, समाज सेवा में रुचि रखता हो, किसी आपराधिक मामले का आरोपी या दोष सिद्ध ना हो। तो यहाँ पर ये कंडीशन हो गया। अब इसके बाद देखिएगा आवेदक विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र भर के आपको फिलअप सारा कुछ करना है। यहाँ पर और अन्य चीज़ों के बारे में देखिएगा, यहाँ पर फॉर्म का भी यहाँ पर डिटेल्स है, यही फॉर्म आपको फिलअप करना है। कैसे फिलअप करना है सभी चीज़ों के बारे में एक एक करके आप सभी को बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, तो आवेदन कौन दे सकता है, तो यहाँ पर है पटना एवं इसके अनुमंडल अंतर्गत, यानी पटना और उसके अनुमंडल अंतर्गत ऐसे व्यक्ति, महिला पुरुष यानी सभी के लिए यहाँ पर है, ये नहीं है कि सिर्फ पुरुष के लिए है, जो बिना किसी आर्थिक लाभ के समाज के कमजोर वर्ग एवं वंचितों के उत्थान में रुचि रखते हैं या उनके कार्य करना चाहते हैं। इनमें यहाँ पर देखिएगा तो शिक्षक, शिक्षक में यहाँ पर सेवानिवृत्त शिक्षक सहित यानी जो रिटायर्ड हो गया वो भी इसमें फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद है सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारी, वरिष्ठ नागरिक, एम एस डब्ल्यू, छात्र एवं शिक्षक। अब आप में से ज़्यादातर यहाँ पर जो भी वीडियो को देख रहे हैं स्टूडेंट ही है, प्रतियोगिता परीक्षा या अन्य एग्जामों की तैयारी करते हैं। तो आप सोच रहे होंगे क्या हम इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तो बिल्कुल दोस्तों आप फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा छात्र एवं शिक्षक लिखा हुआ है। कंडीशन जो होना चाहिए आपका अठारह साल कंप्लीट होना चाहिए। दूसरा चीज़ आप 10th पास है तो आप भर सकते हैं। छात्र एवं शिक्षक, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, डॉक्टर, छात्र और विधि के छात्र, और यहाँ पर विधि वाले जो लॉ से संबंधित जो स्टूडेंट है जिनका अधिवक्ता के रूप में नामांकन नहीं है तो यहाँ पर अलाउ किया गया। बाकी जो नॉर्मल स्टूडेंट है, अगर आप सोच रहे होंगे हम ग्रेजुएशन में है या फिर बारहवीं में है तो भर सकते हैं, तो बिल्कुल भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा गैर राजनीतिक सेवान्मुख गैर सरकारी संगठन एवं क्लब के सदस्य, स्वयं सहायता समूह, मैत्री समूह, जीविका आदि के सदस्य एवं अन्य व्यक्ति जो अपनी स्वेच्छा से दूसरों की सेवा में रुचि रखते हैं, जिन्हें विधिक सेवा प्राधिकार पीएलवी के रूप में पहचाने जाने के लिए उपयुक्त समझे, पूर्व में चयनित पाराविधिक स्वयंसेवक अधिवक्ता छोड़कर भी पुनः आवेदन दे सकते हैं। यानी कोई पहले से इस पोस्ट पर सिलेक्टेड था और अगर यहाँ पर हटा दिया गया तो फिर से आप सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये हो गया। यहाँ पर पदों की संख्या में देखिएगा तो जिला विधिक सेवा प्राधिकार पटना के अंतर्गत पीएलवी पोस्ट के लिए जो यहाँ पर टोटल सीटों की संख्या 100 है, ये पटना के लिए हो गया। और इसके लिए देखिएगा प्रत्येक तालुका विधिक सेवा समिति जैसे पटना सिटी, दानापुर, बाढ़, मसौढ़ी, पालीगंज के अलग अलग यहाँ पर 50-50 यहाँ पर सीट रखा गया है। और इस संबंध में अंतिम निर्णय जिला विधिक सेवा प्राधिकार पटना का होगा। पटना जिला एवं इसके अनुमंडल के अंतर्गत पाराविधिक स्वयं सेवकों का चयन क्षेत्रीय आधार पर किया जाएगा।
ये हो गया आरक्षण के बारे में। यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर है पाराविधिक स्वयं सेवक स्वेच्छा से यहाँ पर जॉब है और ये कोई सरकारी नौकरी पर भर्ती नहीं है, इसलिए इसमें आरक्षण का लाभ नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये कहा गया है कि यहाँ पर देखिएगा तो वैकेंसी के अनुसार महिला, S C, S T, P C, B C सभी का यहाँ पर प्रतिनिधित्व रखा जाएगा। और ये जो भर्ती होने वाली है दोस्तों, एक वर्षों के लिए इसमें चयन आपका होने वाला है। एज क्लियर हो ही गया, क्वालिफिकेशन आपको क्लियर हो ही गया। अब इसमें सैलरी के बारे में आप सोच रहे होंगे कितना मिलेगा, तो मानदेय में देखिएगा तो पीएलवी के कार्य का कोई वेतन नहीं है। वेतन इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि ये नहीं है गवर्नमेंट जॉब की इसमें आपको तीस हज़ार या बीस हज़ार महीने मिलेगा, इसमें आपको डेली बेसिस पर काम के आधार पर पैसा दिया जाएगा। इसके लिए देखिएगा तो राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकार एवं बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के दिशा निर्देश के आलोक में वर्तमान में पाँच सौ रुपये प्रतिदिन मानदेय है। यानी अगर आपको महीना में बीस दिन इसमें काम करना है तो बीस दिन का पाँच सौ रुपये से आपको दस हज़ार रुपये महीना हुआ। अगर दस ही दिन है तो फिर आपको पाँच हज़ार रुपये मिलेगा। तो ये यहाँ पर डे बेस पे काम है, प्रतिदिन पाँच सौ रुपये मानदेय के आधार पर है और जो प्रत्येक कार्य दिवस हेतु देय होगा। यह मानदेय केवल उन विशेष दिनों के लिए देय होगा जिस दिन विधिक सेवा प्राधिकार उन्हें विशेष कार्य करने हेतु सौंपती है, या स्वयंसेवक किसी गांव में किसी व्यक्ति के विधिक सेवा हेतु प्राधिकार या केंद्र में लिया जाता है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये क्या है, तो ये दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा जिला विधिक सेवा प्राधिकार पटना के अंतर्गत ये भर्ती दिया गया, जो कि सिविल कोर्ट के वेबसाइट पर नोटिफिकेशन जारी किया गया। अब कोई व्यक्ति है, अगर कानूनी सलाह कुछ भी चाहिए या फिर गांव में ही आप कैंप लगाकर लोगों को जागरूक करने के लिए कानून के प्रति मौलिक अधिकार ये सब सारा कुछ आप बताने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको डे बेसिस पर पाँच सौ रुपये पे किया जाएगा। और अगर आप किसी को गांव से ग्रामीण क्षेत्र से लेके आते हैं जिसको अगर कोई कानूनी हेल्प मदद चाहिए तो उस कंडीशन में भी आपको पाँच सौ रुपये पे किया जाएगा। ये हो गया यानी डे बेसिस पे काम है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि क्या हम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते तो क्या इस फॉर्म को फिलअप करना चाहिए। ये दोस्तों आप पर डिपेंड है, अगर आप भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। आपके लिए बेहतर यही होगा कि आपके अगर फैमिली मेम्बर में कोई भी 10th पास है तो उसको अगर आप फॉर्म फिलअप करवा दीजिएगा, अगर घर पर रहते हैं तो उसके लिए बेहतर होगा। बाकी आप परीक्षा की तैयारी कीजिए, अगर आप इंटरेस्टेड है तो भर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस भर्ती के बारे में आपको यहाँ पर समझ में आ गया। और यहाँ पर देखिएगा तो विधिक सहायता हेतु आवेदन करने में सहायता करता है, अपने क्षेत्र में विधिक जागरूक शिविरों में आयोजन सक्रिय भागीदारी निभाता है। तो इसमें आपको पाँच सौ रुपये प्रत्येक दिन हिसाब से मिलने वाला है। और ये जो होने वाला है सिलेक्शन एक साल के लिए, और ये बढ़ाया भी जा सकता है। ये नहीं है कि अगले साल 2024 में आपको हटा दिया जाएगा, आगे भी रखा जा सकता है। अब यहाँ पर फॉर्म कैसे फिलअप करना है, तो फॉर्म यहाँ पर दोस्तों आपको ऑफलाइन फिलअप करना पड़ेगा। ऑफलाइन में यहाँ पर दो तरीका है, पहला तो आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं, दूसरा यहाँ पर पटना ऑफिस में आकर भी आप जमा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा तो शैक्षणिक योग्यता सारा कुछ फॉर्म फिलअप करके आपको प्रमाण पत्र लगाकर अधोहस्ताक्षरी के कार्यालय में हाथों हाथ, यानी ऑफिस में भी जाकर आप हाथों हाथ जमा कर सकते हैं या पंजीकृत डाक के माध्यम से आप 5 अप्रैल 2023 तक 5 बजे तक भेज सकते हैं। तो अभी आप देखिएगा तो ज़्यादा समय नहीं है। अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो बेहतर यही होगा कि डायरेक्ट आप ऑफिस में जा कर के फिलअप कर दीजिए। वैसे आप स्पीड पोस्ट भी कीजिएगा, दो से तीन दिनों में पहुँच जाता है। अंतिम तिथि के बाद आवेदन पत्र पर विचार नहीं किया जाएगा, अपूर्ण अधूरे आवेदन को अस्वीकृत किया जाएगा। और भेजने का जो पता यहाँ पर है, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार व्यवहार न्यायालय पटना, पिन यहाँ पर है। अगर आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजते हैं तो आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा लिफाफा पर, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार व्यवहार न्यायालय पटना, पिन कोड यहाँ पर है, देख सकते हैं आप, ये एड्रेस हो गया। अब इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन के लिए दोस्तों इंटरव्यू लिया जाएगा। पाराविधिक सेवकों का चयन इंटरव्यू यानी साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा और यहाँ पर समिति के माध्यम से यहाँ पर सारा कुछ होगा, तो यानी इंटरव्यू आयोजन होगा, इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। भर्ती से संबंधित सभी जानकारी आपको पटना सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलने वाला है और यहाँ पर ऑफिशियली रूप से हेल्पलाइन नंबर सारा कुछ दिया हुआ है। फॉर्म का फॉर्मेट देखिएगा तो जिला विधिक सेवा प्राधिकार पटना है और यहाँ पर फोटो आपको चिपकाना है। यहाँ पर आपको अपना नाम हिंदी में अंग्रेजी में लिखना है, पिता का नाम, अस्थायी पता, अनुमंडल सहित आपको डिटेल्स देना है, शैक्षणिक योग्यता सभी चीज़ों के बारे में देना है, अपना यहाँ से जेंडर चूज करना है, date of birth, mobile number, ये सब, और यहाँ पर स्थान तिथि, नीचे में यहाँ पर सिग्नेचर करना है। और इस फॉर्म का एड्रेस के बारे में आपको समझ में आ ही गया। आवेदन भेजने का पता सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार व्यवहार न्यायालय पटना। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम दूसरे ज़िले से, अगर दरभंगा, मुजफ्फरपुर अन्य ज़िलों से है तो क्या आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, शुरू में ही कंडीशन यहाँ पर बताया गया है, जिसके बारे में आप सभी को अभी बताए भी हैं। पटना एवं इसके अनुमंडल अंतर्गत ऐसे व्यक्ति जो बिना किसी आर्थिक लाभ के, तो ये जो भर्ती यहाँ पर देखिएगा तो पटना और उसके अनुमंडल अंतर्गत निकाला गया है। तो यहाँ पर अगर आप दरभंगा या अन्य जिलों से है तो आपको यहाँ पर सिविल कोर्ट दरभंगा का वेबसाइट देखना है। वहाँ पर अगर इस तरह की कोई भी नोटिफिकेशन दिया जाता है तब आप उस माध्यम से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और ये जो भर्ती होने वाली है सारा कुछ लोकल बेसिस पर, क्योंकि इसमें आपको सैलरी नहीं मिलने वाला, यहाँ पर आपको दिन हिसाब से पैसा पे किया जाएगा, इसलिए जो लोकल रहेंगे उसके लिए बेहतर होगा, काम भी अच्छे से करेंगे सारा कुछ। तो यहाँ से दोस्तों इसके बारे में आपको अच्छे से समझ में आ गया, जो यहाँ पर भर्ती आई है पीएलवी पोस्ट की, para legal volunteer post की, तो अच्छे से समझ में सारा कुछ आ गया। और सिविल कोर्ट की जो छिहत्तर से बानवे पदों पर भर्ती आई तो उसका एग्जाम डेट का आप में से कौन-कौन इंतजार कर रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइए। आप सभी किस पोस्ट के लिए फॉर्म भरे हैं, आप में से कौन-कौन क्लर्क के लिए फॉर्म भरे हैं, प्यून पोस्ट के लिए भरे हैं, ज़रूर आप सभी कमेंट करके बताइए।